आज का जो हमारा टॉपिक है indo pak history है फ्रॉम 1857 से लेकर 1947 तक। जो हिस्ट्री है उसको डिस्कस करेंगे। हम लोग सिर्फ मेन पॉइंट्स डिस्कस करेंगे जो कि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले 1857 देखते हैं कि इसमें जंग आज़ादी हिंद, जिसे हिंदुस्तानियों की अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ पहली आज़ादी की मुसल्लह जंग। अच्छा, ब्रिटिश, ठीक है, तो इसके असबाब क्या थे? जंग आज़ाद हिंद जो हुई थी वो 1857 में हुई थी। तो ये एम सी क्यूज़ पूछा जा सकता है आपसे, ये पूछा भी जाता है कि जंग आज़ादी हिंद का सन तो 1857 आपने इसका सन जो है वो याद रखना है। इसकी वजह क्या थी? इसकी वजह ये थी कि जो ब्रिटिश की ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने हिंदुस्तान के तमाम सूबे और कई रियासतें जो थी ना वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी हुकूमत में शामिल कर ली थी। और वो जो कारतूस फ़ौजियों को देते थे वो सूर और गाय की चर्बी से मतलब आलूदा होते थे और उन्हें बंदूक में डालने से बेशतर दांतों से काटना पड़ता था। इसलिए जो फ़ौजी सिपाही थे वो इसे अपने मज़हब के ख़िलाफ़ समझते थे। और जिन लोगों ने, जिन सिपाहियों ने इन कारतूसों को इस्तेमाल करने से इनकार किया तो उनकी फ़ौजियाँ, फ़ौजी वर्दियाँ उतार कर उन्हें बेड़ियाँ पहना दी गई। तो ये कुछ असबाब थे जंग आज़ाद हिंद के। इससे क्या हुआ कि अंग्रेज़ और सिख फ़ौजों ने दिल्ली पर कब्ज़ा कर लिया। ठीक है, अंग्रेज़ आ गए। बहादुर शाह ज़फ़र को जो आखिरी मुग़ल बादशाह था, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था, उसको गिरफ़्तार करके रंगून भेज दिया गया था और वो वहीं पे मतलब इंतकाल कर गया था। और फिर मुसलमानों को चुन चुन कर कत्ल कर दिया गया। अंग्रेज़ की साजिश और कुछ हिंदुओं के रवैये की वजह से मुसलमान और जो हिंदू थे वो अलग अलग कौमों की सूरतों में बट गए। इसके बाद अगस्त 1858 के अंदर बरतानवी पार्लियामेंट ने ऐलान मलका विक्टोरिया के ज़रिए ईस्ट इंडिया कंपनी का ख़ात्मा कर दिया, ठीक है, और हिंदुस्तान को जो था वो ताज बरतानिया के सपुर्द कर दिया, मतलब बरतानिया के सपुर्द कर दिया, ब्रिटिश आ गए। नेक्स्ट उसके बाद 1867 में ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, उर्दू हिंदी तनाज़ा। क्वेश्चन आता है कि उर्दू हिंदी तनाज़ा कब शुरू हुआ, तो वो 1867 के अंदर शुरू हुआ। 1867 में बनारस के जो हिंदू रहनुमाओं थे, रहनुमा थे, उन्होंने मुतालबा किया कि जो सरकारी अदालतें हैं और दफातर हैं उसमें उर्दू को जो है वो ख़त्म कर दिया जाए और उसकी जगह क्या आ जाए, हिंदी आ जाए, मतलब हिंदी को जो है वो एज ए सरकारी ज़बान के तौर पर राइज किया जाए। अब हिंदुओं को एतराज़ जो था वो इस बात पे था कि जो उर्दू थी ना वो कुरान के रस्मुल ख़त में लिखी जाती थी, इसलिए उन्होंने कहा कि जो उर्दू की जगह है वो हिंदी या देवनागरी रस्मुल ख़त जो है वो जारी किया जाए और जो हिंदी को है वो सरकारी ज़बान के तौर पर राइज कर दिया जाए। तो जो ये जो उर्दू हिंदी तनाज़ा शुरू हुआ ये 1867 के अंदर शुरू हुआ, तो ये आपने इसका सन जो है वो अच्छे तरीके से याद रखना है।
नेक्स्ट उसके बाद सर सैयद अहमद ख़ान हैं, उनकी तालीमी खिदमात हैं। इस उन्होंने जो था सर सैयद अहमद ख़ान ने बहुत सी तालीमी खिदमात सर अंजाम दी हैं। इसमें जो एक आ, कुछ जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं सिर्फ आपने वो याद रखने हैं। 1859 में सर सैयद ने मुरादाबाद में गुलशन स्कूल कायम किया था। तो ये भी एम सी क्यूज़ आ जाता है कि या पूछ लेते हैं कि सन में सर सैयद अहमद खान ने मुरादाबाद में गुलशन स्कूल कायम किया, या इस तरह भी क्वेश्चन आ सकता है कि सर सैयद अहमद ख़ान ने गुलशन स्कूल कहाँ कायम किया। मेनली ज़्यादा ये क्वेश्चन आता है तो मुरादाबाद में कायम किया था। फिर गाज़ी एटीन सिक्सटी थ्री में गाज़ीपुर में विक्टोरिया स्कूल कायम किया, ये सन आपने याद रखना है। और 1864 में साइंटिफिक सोसाइटी बराए मुसलमानान कायम की, ये भी साइंटिफिक साइंसेस सोसाइटी का भी जो है आपने ये भी सन याद रखना है। उसके अलावा रिसाला तहज़ीबुल इखलाक उन्होंने जारी किया था 1870 के अंदर। फिर 1875 में उन्होंने अलीगढ़ में M A O high school की बुनियाद रखी। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ है कि अलीगढ़ में एम ए ओ हाई स्कूल की बुनियाद उन्होंने कब रखी थी, तो वो 1875 के अंदर रखी थी, जो बाद में क्या हुआ एम ए ओ कॉलेज बना और जब आपकी वफ़ात के बाद फिर 1920 के अंदर वो यूनिवर्सिटी बन गया था। उसके बाद 1886 में सर सैयद अहमद ख़ान ने मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस के नाम से एक अदारे की बुनियाद रखी थी। ठीक है, तो मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद कब रखी गई, तो वो 1886 में। मैं आपको इसके एक्सप्लेनेटरी नोट्स भी प्रोवाइड कर दूँगी जिसमें आपको सारा पता चल जाएगा कि साइंटिफिक सोसाइटी का काम क्या था, मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस का काम क्या नाम मतलब काम क्या था। अगर मैं यहाँ पे ज़्यादा एक्सप्लेन करूँगी तो लेक्चर लंबा हो जाएगा, आपको मैं बाद में नोट्स प्रोवाइड कर दूँगी, आप लोग उसे पढ़ लीजिएगा, आइडिया हो जाएगा कि आपको आ, मतलब कि इन अदारों का क्या काम था। फिर उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस का क़याम हुआ 1885 के अंदर। इसका सन भी इम्पोर्टेंट है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का क़याम कब हुआ, तो वो 1885 के अंदर हुआ था। और इसकी बुनियाद किसने रखी थी? इंडियन नेशनल कांग्रेस जमात का क़याम दिसंबर 1885 में अमल में आया, जब एलियन ओ टू ह्यूम ने इसकी बुनियाद रखी, जिसे हम ए ओ ह्यूम भी कहते हैं। ठीक है, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने, तो ये इसको हम ए ओ ह्यूम जैसे आप पढ़ते हैं, ए ओ ह्यूम ने इसकी जो थी वो बुनियाद रखी थी। ये आपने ये भी याद रखना है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की बुनियाद किसने रखी थी। फिर उसके बाद 1905 में तकसीम बंगाल हुई। ठीक है, बंगाल की तकसीम हो गई। बंगाल हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सूबा था, ठीक है, और इसलिए वो बहुत सी इंतज़ामी अमूर में मुश मतलब उसे मुश्किलात थी, जिसके बाइस ठीक है जिसके बाइस लॉर्ड कर्जन वासराय हिंद, ठीक है, जब तकसीम बंगाल हुई तो उस वक्त हिंद का वायसराय हिंद कौन था? तो वायसराय हिंद लॉर्ड कर्जन था। ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इसको भी आपने याद रखना है कि सिफारिश पर बरदान जो बरतानिया ने बंगाल को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया था, एक मशरकी बंगाल और एक मगरबी बंगाल। मुसलमान बड़े खुश थे इस तकसीम से क्योंकि जो मशरकी बंगाल था वहाँ पे मुसलमानों की अक्सरियत थी जो अब एक नया सूबा बन गई थी, लेकिन हिंदुओं को इस पर बहुत ज़्यादा एतराज़ था। तो फिर हिंदुओं की जानिब से तकसीम बंगाल के ख़िलाफ़ जो थी ना वो एक तहरीक शुरू की गई थी जिसे स्वदेशी तहरीक कहते हैं, ठीक है। उन्होंने बरतानवी मसनूआत का बाइकॉट वगैरह कर दिया, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल हैं। और इसका फिर नतीजा क्या निकला, जब हिंदुओं की जानिब से स्वदेशी तहरीक चलाई गई तो इसका नतीजा ये निकला कि 12 दिसंबर 1911 को तकसीम बंगाल मनसूख हो गई। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। एक ये क्वेश्चन आ जाता है कि तकसीम बंगाल कब हुई, तो वो 1905 में हुई थी। और अगर पूछ लिया जाए कि तकसीम बंगाल मनसूख कब हुई थी, तो वो 1911 में हुई थी। ये भी आप लोगों ने सन इसका याद रखना है। नेक्स्ट फिर उन्नीस सौ पाँच तक जब तकसीम बंगाल हो गई, उसके बाद ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का क़याम हुआ उन्नीस सौ छः में। पस मंज़र था कि हिंदुओं का नामुनासिब रवैया था, ठीक है, उसकी वजह से आ, मतलब जो हम हमारे रहनुमा रहनुमा थे उन्होंने महसूस किया कि मुसलमानों की जो है वो एक जमात होनी चाहिए, ठीक है, जो उनकी नुमाइंदगी करे। फिर आर्य समाज जैसी भी तहरीकें चलाई गई जिनका मकसद ये था कि उर्दू ज़बान को ख़त्म करके इसकी जगह हिंदी ज़बान राइज की जाए। उसके अलावा गाय की कुर्बानी का मसला था। ये सारी वजह बनी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के क़याम की। फिर इसलिए मुसलमानों ने अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तीस दिसंबर 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का क़याम हुआ था, ठीक है। और ये किस मुकाम पे हुआ था? ये ढाका के मुकाम पर हुआ था। और इसका पहला सदर सर आगा ख़ान थे, ठीक है। और मरकज़ी दफ्तर जो था वो अलीगढ़ में कायम हुआ। ये आपने अब इसमें चार पॉइंट्स याद रखने हैं कि क़याम 1906 में हुआ और किस जगह मुकाम हुआ है, ढाका के मुकाम पर। ये भी बात याद रखनी है, ये भी एम सी क्यूज़ में पूछा जाता है। और इसका ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का जो पहला सदर था वो कौन था? सर आगा ख़ान थे। और इसका जो मरकज़ी दफ्तर था वो अलीगढ़ में कायम किया गया था। तो ये चार इसके मेन पॉइंट्स हैं। उसके बाद आ, किसकी सदारत में क़याम इसका अमल में लाया गया? तो नवाब वक़ारुल मुल्क की सदारत में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का क़याम अमल में लाया गया। ये भी आपने पॉइंट जो है इसका याद रखना है।
उसके बाद मिंटो मार्ले इस्लाहात आ जाती हैं 1909 में। इसको मिंटो मार्ले इसलिए कहते हैं क्योंकि उस वक्त के जो वज़ीर हिंद थे मिस्टर मॉर्ले और बरतानवी हिंद थे गवर्नर जनरल लॉर्ड मिंटो, ठीक है, उन्होंने मिलकर ये मुरतब की थी इस्लाहात, तो इसलिए इसको मिंटो मार्ले इस्लाहात कहते हैं। 1909 में हुई थी। सन आपने सबके याद करने हैं क्योंकि सन बड़े इंपॉर्टेंट हैं। उन्नीस सौ, इसका क्या वजह थी कि 1905 में तकसीम बंगाल की वजह से बड़ी सियासी बेचैनी थी। फिर उसके बाद ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का क़याम हो गया 1906 में, और 1905 में जापान ने रूस को शिकस्त दी, जिससे हिंदुस्तानियों के हौसले बरतानवी साम्राज्यत के ख़िलाफ़ बुलंद होते जा रहे थे। फिर जो उस वक्त के वज़ीर हिंद थे और बरतानवी हिंद ने मिलकर इस्लाहात मुरतब की थी, ठीक है। फिर इंडियन कौंसल्स एक्ट आता है 1861 का, और फिर इंडियन कौंसल्स एक्ट आता है 1892 में। उसके उसके बाद पहली जंग अज़ीम लड़ी गई 1914 में शुरू हुई थी और 1918 में एंड हुई थी, ठीक है। यह आपने याद रखना है कि पहली जंग अज़ीम जो थी वो 1914 से 1918 तक जारी रही थी। जंग अज़ीम एक आलमी जंग थी जिसका आगाज़ यूरोप में हुआ था और यह जंग 28 जुलाई 1914 से 11 नवंबर 1918 तक जारी रही थी। इसमें यह था कि जो रूस, फ्रांस, बरतानिया, इटली और जो अमेरिका थे ना, ये इत्तेहादी थे, ठीक है। और इनका जो मुकाबला था वो ऑस्ट्रिया, जर्मनी, सल्तनत उस्मानिया और बल्गारिया से था, ठीक है। जिसमें क्या हुआ था कि जो जर्मनी, रूसी सल्तनत, सल्तनत उस्मानिया और ऑस्ट्रिया सल्तनत का ख़ात्मा हो गया था क्योंकि इत्तेहादियों की फ़तह हुई थी। और फिर मशरिक़ और वस्ती यूरोप में कई नए मुल्कों का क़याम हुआ था। तो आपने इसका ये इम्पोर्टेंट है, इत्तेहादी कौन थे? रूस, फ्रांस, बरतानिया, इटली, अमेरिका। और पहली जंग अज़ीम में इत्तेहादियों की फ़तह हुई थी। 1914 से लेकर 1918 तक ये जारी रही थी और इसका जो आगाज़ था वो यूरोप में हुआ था। उसके बाद लिख लखनऊ पैक्ट आ जाता है 1916, इसका सन भी याद रखना है। मुस्लिम लीग और कांग्रेस के दरमियान मिसाक लखनऊ हुआ, जिसके रूह से कांग्रेस ने जुदागाना इंतखाबात के असूल को तस्लीम कर लिया कि मतलब इंतखाबात होने चाहिए, जो बाद में 1919 में होने वाली बरतानिया इस्लाहात में शामिल हुआ। इसकी जो सारी एक्सप्लेनेशन है ना वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी, आप लोग उसे एक दफ़ा रीड कर लीजिएगा ताकि जिसके माइंड में कोई भी क्वेश्चन हुआ तो वो क्लियर हो जाएगा। उसके बाद मोंटेगो चेम्सफोर्ड इस्लाहात आती हैं, ये भी 1919 में। इस वक्त के जो वज़ीर हिंद थे मोंटेगो और बरतानवी हिंद के गवर्नर जनरल थे चेम्सफोर्ड ने मिलकर मुरतब की थी ये इस्लाहात। हिंदुस्तानियों के सियासी रहनुमाओं ने सूबों में दो अमली निज़ाम पर नापसंदीदगी का इजहार किया गया था और कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने फिर मज़ीद इस्लाहात का मुतालबा किया। उसके बाद तहरीक खिलाफत आ जाती है। यहाँ पे ना एक चीज़ आपने थोड़ी सी ठीक कर लेनी है, तहरीक खिलाफत भी 1919 में हुई थी, ठीक है। यहाँ पे मिस्टेकनली 1922 लिखा गया है, 1919 में हुई थी तहरीक खिलाफत भी।
खुलफ़ाए राशिदीन के बाद <clears throat> बनु उमैया और जो बनु अब्बास से होती हुई जो तुर्की के उस्मानी ख़ानदान को मुंतकिल हो गई थी खिलाफत। पहली जंग अज़ीम के वक्त इस्लामी सल्तनत का जो मरकज़ था ना वो तुर्की था। और पहली जंग अज़ीम में हिंदुस्तानियों के मुसलमानों ने हिंदुस्तान के जो मुसलमान थे उन्होंने बरतानवी हुकूमत का साथ दिया था। इस वादे के साथ उन्होंने साथ दिया था कि जो बरतानिया है ना, अगर वो कामयाब हो जाता है तो वो फिर इस्लामी मुकामात को नुकसान नहीं पहुँचाएँगे। लेकिन इस पर अंग्रेज़ों ने जो था वो वादा खिलाफ़ी की थी। इसलिए जो हिंदुस्तानी मुसलमान थे, उन्होंने खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तहरीक शुरू की थी, जिसे तहरीक खिलाफत कहते हैं। और इसके मकसद क्या था कि जो तुर्की की खिलाफत है वो बरकरार रखी जाए और जैसे कि मुक़द्दस मुकामात हैं, मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा, वो तुर्की की तहवील में ही रहें और तुर्की की सल्तनत को तकसीम ना किया जाए। अब रौलट एक्ट के ख़िलाफ़ कांग्रेस, मुस्लिम लीग और जो तहरीक खिलाफत थे, रौलट एक्ट और तहरीक खिलाफत में इत्तेहाद था और इसी तहरीक पर भी हिंदुओं और रहनुमाओं ने मुसलमानों का जो था वो साथ दिया था। फिर उसके बाद साइमन कमीशन है उन्नीस सौ सताईस, ये भी आपने याद रखना है। बरतानवी हिंद के तकरीबन तमाम सियासी पार्टियों ने इस कमीशन के बाइकआउट का ऐलान कर दिया था। और फिर इस मौका पर क्या हुआ था कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो थी वो दो हिस्सों में बट गई थी। पहला जो ग्रुप था वो जिन्ना लीग का था, ठीक है, जो कि इस कमीशन से बाइकआउट के हक़ में थी, और जबकि एक जो था वो शफ़ी लीग कमीशन था जो कि इसके साथ तआवुन करने के हक़ में थी। फिर नेहरू रिपोर्ट है 1928। नेहरू रिपोर्ट उन्नीस सौ अट्ठाईस। साइमन कमीशन का जब बाइकआउट हो गया तो उसके बाद मकामी सियासी पार्टियों ने क्या किया था कि मोतीलाल नेहरू की सरबराही में एक नौ रुकनी कमेटी कायम की थी। अब कमे कमेटी ने फिर जो आइनी रिपोर्ट तैयार की उसे नेहरू रिपोर्ट के नाम से याद किया जाता है। और ये जो रिपोर्ट हुई थी ना, ये अगस्त 1928 में शाया हुई थी। तो आपने इसका सन भी याद रखना है कि नेहरू रिपोर्ट का सन क्या है, 1928। और फिर जो कायदे आज़म के चौदह निकात थे ना, वो नेहरू रिपोर्ट के जवाब में ही जो थे वो दिए गए थे। अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के इजलास में नेहरू रिपोर्ट के जवाब में चौदह निकात पेश किए गए थे, जिसको कायदे आज़म के चौदह निकात भी कहते हैं। और वो आप लोगों ने पढ़े होंगे, सब भी सब लोगों ने पढ़े होंगे, मैं फिर भी शेयर कर दूँगी, उसको एक दफ़ा पढ़ लीजिएगा। तो इसके जो जिन्ना के चौदह का निकात का सन भी काफ़ी पेपर्स में पूछा गया है, तो ये उन्नीस सौ उनतीस है। आप इसको इसी सिक्वेंस से याद करेंगे तो आपको ये भूलेंगे नहीं। उसके बाद खुतबा इलाहाबाद मोस्ट इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ है। खुतबा इलाहाबाद के सन पूछ लिया जाता है तो अल्लामा इकबाल ने दिया था खुतबा इलाहाबाद उन्नीस सौ तीस में।
1930 को मुस्लिम लीग का सालाना इजलास इलाहाबाद में मुनक्किद हुआ था, ठीक है, और उसकी सदारत अल्लामा इकबाल ने की थी। और उसमें अल्लामा इकबाल ने यह कहा था कि जो हिंदू और मुसलमान हैं वो दो अलग कौमें हैं, ठीक है, कि उसमें कोई भी चीज़ मुश्तरक नहीं है, एक जैसी नहीं है, बिल्कुल दोनों के अकायद, इबादत, हर चीज़ जो रहन सहन, हर चीज़ जो है वो एक दूसरे से मुख्तलिफ़ है। तो फिर उसने कहा था कि जो सूबा पंजाब है, सूबा शुमाल मगरबी सरहद, सिंध और बलूचिस्तान को एक रियासत की शक्ल दी जाए। उसके बाद गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस, ये भी पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इनके साथ भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं। टोटल तीन गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है, एक 1930 में, एक 1931 में और एक 1932 में। और जो तीनों की तीन थी ना वो लंदन में हुई थी, ठीक है। तो ये भी पूछ लिया जाता है कि सारे जो गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस है फ़र्स्ट वो कहाँ पे हुई थी, या सेकंड पूछ ली जाती है या थर्ड पूछ ली जाती है। तो तीनों के आपने ये याद रखना है कि जो तीनों गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस थी, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जिसे कहते हैं, तो वो तीनों के तीनों लंदन में हुई थी। बरतानिया की नए मुंतखब वज़ीर आज़म रैमज़े मैकडोनल्ड था, ठीक है, ने साइमन कमीशन की सिफारिशात को मंजूर कर लिया और हिंदुस्तान में जो आइनी तातुल था उसको दूर करने के लिए हिंदुस्तान के लीडरों को जो था वो लंदन बुलाया ताकि आइन के बारे में इनकी मतलब बाहमी रजामंदी हासिल की जाए। कांग्रेस ने एक मजबूत मरकज़ी हुकूमत जबकि मुस्लिम लीग सूबाई खुद मुख्तारी की जो थी वो ख्वाहिशमंद थी। तो पहला दौर जो गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस का है वो 10 नवंबर 1930 को शुरू हुआ और 19 जनवरी 1931 तक जारी रहा। जो दूसरा दौर था वो 7 सितंबर 1931 को शुरू हुआ और यकम दिसंबर 1931 तक जारी रहा। तीसरा दौर और आखिरी दौर 17 नवंबर 1932 से 24 नवंबर 1932 तक लंदन में मुनक्किद हुआ। तीनों के तीनों गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस याद रखना है लंदन में हुई थी। गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में नाकामी के बाद हुकूमत बरतानिया ने अपनी तरफ से एक आइन नुमा कानून की मंजूरी दी, जिसे कानून हुकूमत मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। तो इसका भी सन पूछ लिया जाता है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है उसका वो कब मुरतब किया गया था, मतलब कब नाम दिया गया था, वो 1935 में। अब 1935 बाद में जो मुसलमानों का जो आइन था ना, पहले तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को ही मतलब उसके उसमें ये आइन नुमा उसी को जो है वो लेके चले थे आज़ादी के बाद। हिंदुस्तानी सूबाई इंतखाबात हुए थे 1937 में। पहली मर्तबा कांग्रेसी वजारतों वजारतें कायम हुई थी इन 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 इंतखाबात के नतीजे में। उन्नीस सौ सैंतीस, अब आपने ये भी याद रखना है कि उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर कांग्रेसी वजारतें कायम हुई थी और उन्नीस सौ उनतालीस में मनसूख हो गई थी, मतलब मुस्ता ख़त्म हो गई थी। तो कांग्रेसी वजारतों का जो दौर है ना वो उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर उनतालीस तक है। ठीक है, इसमें जो जमातें थी ना, तीन थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस, एक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और यूनियंस पार्टी पंजाब की। और इसमें जो हिंदुस्तानी सूबाई इंतखाबात थे, उसमें जो फ़तह हुई थी या जो जीते थे वो इंडियन नेशनल कांग्रेस 707 नशिस्तों से। सेकंड नंबर पर मोहम्मद अली जिन्ना थे, ठीक है 106 नशिस्तों से और तीसरे नंबर पर सिकंदर हयात ख़ान थे। कांग्रेसी वज़ारतों को तकरीबन दो साल तक काम करने का मौका मिला था। उसके बाद नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस और अंग्रेज़ के दरमियान फिर दूसरी जंग अज़ीम में इख्तलाफात की वजह से वज़ारतों को मजबूरन जो है वो इस्तीफ़ा मुस्ताफ़ी होना पड़ा। उसके बाद मुस्लिम लीग ने जो था वो कायद आज़म की हदायत पर 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को योम निजात मनाया। तो योम निजात कब मनाया गया, इसका सन भी आपने याद रखना है, बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को। नेक्स्ट उसके बाद करारदाद पाकिस्तान है 1940 जिसको पाकिस्तान रेजोल्यूशन भी कहते हैं, करारदाद लाहौर का नाम भी दिया जाता है इसको। तेईस मार्च 1940 को लाहौर के, जिसको ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन भी कहते हैं, ठीक है, लाहौर के मिंटो पार्क में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के तीन रोज़ा सालाना, सॉरी मैंने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का वो करारदाद मकासद है। करारदाद पाकिस्तान तीन रोज़ा सालाना इजलास के इख्तिताम पर वो तारीख़ी करारदाद मंजूर की गई जिसकी बुनियाद पर मुस्लिम लीग ने बर सग़ीर में मुसलमानों के लिए अलहदा वतन के हसूल के लिए तहरीक शुरू की थी, ठीक है। और करारदाद लाहौर किसने पेश की थी? मौलवी फ़ज़लुल हक ने पेश की थी। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ है कि जो करारदाद लाहौर है वो किसने पेश की थी, तो वो मौलवी फ़ज़लुल हक ने पेश की थी। ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद शिमला कॉन्फ्रेंस आ जाती है उन्नीस सौ पैंतालीस में। शिमला कॉन्फ्रेंस उन्नीस सौ पैंतालीस viceroy of India Lord Wavell और बरतानवी हिंद के बड़े सियासी रहनुमाओं के दरमियान शिमला के मुकाम पर एक मुलाकात हुई थी, ठीक है। और हिंदुस्तान की खुद मुख्तार हुकूमत के लिए जो वेवल प्लान था पर इत्तेफाक और मंजूरी के लिए इत्तेफाक किया गया था। फिर इस दौरान बरतानिया में जो था ना वो नए इलेक्शन हुए थे जिसमें लेबर पार्टी जो थी वो कामयाब हो गई थी और यह हुकूमत फिर जल्द अज़ जल्द इंतखाबात करवाने और पावर हिंदुस्तानियों को शिफ्ट करने के हक़ में थी। उसके बाद इंतखाबात हुए, ठीक है, फ़ाइनली इंतखाबात हुए उन्नीस सौ पैंतालीस में, ठीक है, उन्नीस सौ पैंतालीस से उन्नीस सौ छियालीस के इंतखाबात कहते हैं। दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में मरकज़ी असम्बली के इंतखाबात हुए, ठीक है, और जनवरी उन्नीस सौ छियालीस में सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात करवाने का फ़ैसला हुआ। इन इंतखाबात में जो था ना वो जो मेजॉरिटी मतलब जो मुस्लिम जो थी वो फ़ातिह हुई थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस का मंशूर इसमें यह था कि जो जनूबी एशिया है उसको एक मुल्क की सूरत में आज़ाद करवाया जाए और इसलिए उन्होंने अपने जो इंतखाबात थे उसमें अखंड भारत का नारा लगाया था। जबकि मुस्लिम लीग ने क्या किया था, करारदाद पाकिस्तान के मुताबिक अलहदा ख़ुद मुख्तार रियासत का नारा लगाया।
मतलब इंडियन जो इंडियन कांग्रेस थी, वो तो ये चाहती थी ना कि जनूबी एशिया को बस एक मुल्क की सूरत में आज़ाद करवा लिया जाए। लेकिन मुस्लिम लीग ये चाहती थी कि करारदाद पाकिस्तान के मुताबिक मतलब एक एक अलहदा उन्हें रियासत जो है वो मिल जाए, जिसमें मरकज़ी असम्बली में जो मुस्लिम सीटों की तादाद तीस थी और तीस की तीस जो थी वो मुस्लिम लीग ने ही जीती थी। और सूबाई असम्बलियों में मुस्लिम सीटों की जो मखसूस तादाद थी वो चार सौ पचानवे थी, जिसमें से चार सौ चौंतीस सीटें जो थी ना वो मुस्लिम लीग ने जीती थी। तो टोटल इसमें जो विनर रही थी वो मुस्लिम लीग ही रही थी। उसके बाद कैबिनेट मिशन प्लान आ जाता है उन्नीस सौ छियालीस। इसमें इंतखाबात उन्नीस सौ छियालीस के फ़ौरन बाद हुकूमत बरतानिया ने मतलब जो हिंदुस्तान की गुत्थी सुलझाने की राह हमवार करने घर से तीन वुज़रा पर मुश्तमिल एक मिशन हिंदुस्तान भेजा। मिशन कैबिनेट मिशन या वजारती मिशन के नाम से याद किया जाता है, ठीक है। इसकी एक्सप्लेनेशन भी मैं आपको आपके साथ शेयर कर दूँगी। फिर योम आज़ादी पाकिस्तान जो बरतानवी कानूनी आज़ाद हिंद था उन्नीस सौ सैंतालीस के तहत, उसमें पंद्रह अगस्त फिर उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान और भारत ने बरतानिया से आज़ादी हासिल कर ली थी। चौदह अगस्त को पाकिस्तान और पंद्रह अगस्त को भारत। फाइनली योम आज़ादी पाकिस्तान उन्नीस सौ सैंतालीस में। अच्छा ये अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक के सारे अहम वाक़यात हैं। आपने इसको यूँ ही बिल्कुल सिक्वेंस से याद करते रहना है, ठीक है। हमने किसकी एक्सप्लेनेशन नहीं पढ़ी, ये नाइन पॉइंट की। जिन्ना उन्नीस सौ तेरह में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग शमूलियत मतलब जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी उसमें कायद आज़म ने कब शमूलियत की? उन्नीस सौ तेरह में। ये याद रखना है। उसके बाद हमने ये सारा डिस्कस किया है रोलट एक्ट नाइनटीन नाइनटीन में। तहरीक खिलाफत का सन भी यहाँ पे ठीक कर लीजिएगा आप, नाइनटीन नाइनटीन ही है। उसके अलावा हमने ये सारी चीज़ों को जो है वो डिस्कस किया है, तो आपने इधर इसी सीक्वेंस से जो है वो इसको अच्छे तरीके से याद कर लेना है। इसके अलावा मैंने आपको ऐसे भी सीक्वेंस एटीन फोर्टी नाइन में एनेक्सेशन ऑफ पंजाब हुई, ठीक है, और एटीन फिफ्टी के अंदर उर्दू जो थी वो ऑफिशियल लैंग्वेज बन गई थी वेस्ट पाकिस्तान प्रोविंसेस में, लेकिन सिंध में नहीं। फिर एटीन फिफ्टी सेवन में वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुई, जंग आज़ादी हुई। एटीन एटी फाइव में, अठारह सौ पचासी में इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी, ए ओ ए ओ ह्यूम ने इसकी बुनियाद रखी, हम पीछे पढ़ चुके हैं। उसके बाद 1901 में पंजाब की पार्टीशन हो गई, 1905 में बंगाल की पार्टीशन हो गई, और 1906 में फिर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का क़याम हुआ, ठीक है। 1909 में मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स आई, मिंटो मॉर्ले इस्लाहात। फिर 1911 में बंगाल की जो पार्टीशन थी वो मनसूख हो गई, तकसीम बंगाल मनसूख हो गई। फिर 1914 में जंग अज़ीम वन स्टार्ट हुई, 1914 से लेकर 1918 तक। फिर 1916 में लखनऊ पैक्ट हुआ। फिर 1919 में जालियांवाला बाग मैसेकर हुआ, ठीक है, कत्ल-आम। ये जो था ब्रिटिश ट्रूप्स, ब्रिटिश फ़ौजियों की तरफ से जो था ये फायरिंग हुई थी जिसके बहुत सी तादाद में जो थे लोग मारे गए थे, तो इसलिए इसको जालियांवाला बाग मैसेकर कत्लेआम, जालियांवाला बाग कत्लेआम कहा जाता है। और 1919 में ही मोंटेगो चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स इस्लाहात आई और 1919 में ही खिलाफत मूवमेंट, तहरीक खिलाफत शुरू हुई। फिर 1922 का आ जाता है, फिर 1928 नेहरू रिपोर्ट, उन्नीस सौ उनतीस फोर्टीन पॉइंट्स जिन्ना के चौदह निकात, 1930 में फिर साइमन कमीशन रिपोर्ट और अल्लामा इकबाल का खुतबा इलाहाबाद भी आता है। फिर 1930 में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस भी आती है 1930 से लेकर 32 टोटल तीन, तीनों के तीनों लंदन में। फिर 1932 में कम्युनल अवार्ड, 1933 में पाकिस्तान का नाउ और नेवर पम्फलेट जारी किया गया चौधरी रहमत अली की तरफ से। फिर 1935 के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, फिर 1937 में इलेक्शंस हुए और फिर 1939 में जंग अज़ीम दोम शुरू हुई, ठीक है, जो कि उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक जारी रही। फिर 1940 में पाकिस्तान रेजोल्यूशन आ जाती है, करारदाद पाकिस्तान। फिर 1942 में क्रिप्स मिशन, उन्नीस सौ चौतालीस में गांधी जिन्ना के दरमियान मुज़ाकरात हुए। फिर 1946 में फिर इलेक्शंस हुए जिसमें मुस्लिम लीग विनर रही, अभी मैंने पीछे पढ़ाया है। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान क्रिएट हुआ और रेड क्लिफ की सरबराही में जो थी वो बाउंड्री लाइन क्रिएट की गई। अभी हमें ये जो रेड क्लिफ की सरबराही में जो बाउंड्री लाइन क्रिएट की गई थी इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो एक्सप्लेनेशन से पढ़ेंगे। ये तो आज का मेन जो पॉइंट्स हैं ये सारे आपने इसी तरह फिंगर टिप्स से फिंगर टिप्स पे याद कर लेने हैं ताकि आप लोगों को अच्छे तरीके से ये याद हो जाए। इसी में से ही क्वेश्चन आएंगे, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। इन सब जो मैंने पीछे पढ़ाए हैं इन सब के एक्सप्लेनेटरी नोट्स भी मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर दूँगी, उसको भी आप एक दफ़ा पढ़ लीजिएगा ताकि आप लोगों को सबकी थोड़ी बहुत एक्सप्लेनेशन पता हो। तो यहाँ तक कि यहाँ तक हमारा जो है आज पाक स्टडी का एंड होता है। बाकी हमने इंग्लिश के parts of speech पढ़ने हैं, तो मैं ऐसा करती हूँ कि मैं जी हमने अपने पिछले लेक्चर में जो था वो हमने डिस्कस किया था पहले चार नाउन, प्रोनाउन, वर्ब और एडवर्ब डिस्कस किया था। आज के लेक्चर में जो है हम लोग एडजेक्टिव और उससे आगे डिस्कस करेंगे। तो ये आप लोगों ने पहले ही पढ़े होंगे parts of speech, इसलिए मैं इसको इतना एक्सप्लेनेशन से नहीं पढ़ा रही हूँ। थोड़ा बहुत आपको नो how हो जाए इसका दोबारा से, ताकि जब हम आगे टेंसेस वगैरह active voice, passive voice, direct indirect करेंगे तो उसमें आपको मुश्किल ना हो।
तो एडजेक्टिव आपको पता है कि वो वर्ड होता है जो कि किसी भी चीज़ की खामी या खूबी हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है? एडजेक्टिव की डेफिनेशन पढ़ते आ रहे हैं कि मतलब ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन देता है हमें नाउन या प्रोनाउन के बारे में, ठीक है? It shows the quality, kind या डिग्री ऑफ नाउन। जैसे Sana gave me eight apples, the mouse is little. तो इसमें जो Sana gave me eight apples, तो इसमें जो वर्ड एट है वो हमें एप्पल्स की क्वांटिटी बता रहा है, तो ये हमें एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है ना एप्पल के बारे में, तो इसलिए हम ये कहेंगे कि ये एडजेक्टिव है। इसलिए सेकंड एग्जांपल में जो वर्ड लिटल है वो हमें बता रहा है माउस की क्वालिटी के बारे में, तो ये हमें एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है माउस के बारे में, तो ये भी हम कहेंगे कि ये भी एडजेक्टिव है। इसके अलावा एडजेक्टिव के काइंड्स हैं, इसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है, तो ये एडजेक्टिव ऑफ जो क्वालिटी है वो डिस्क्राइब करती है काइंड को, क्वालिटी को या डिग्री को, नाउन या प्रोनाउन की। इसे हम डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव्स भी कहते हैं। जैसे he ate a big mango, अब जो बिग है वो एक मैंगो की क्वालिटी है कि मतलब मैंगो बड़ा है, तो इसलिए ये क्या होगा, ये एडजेक्टिव होगा। Hasan is an honest man, अब ये हसन की क्वालिटी को बयान कर रहा है कि वो ईमानदार है, ठीक है, तो ऑनेस्ट क्या होगा, ये एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, तो ये एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी हो गया। सेकंड हमने पढ़ना है adjective of quantity. Adjective of quantity क्या है, ये हमें नाउन के क्वांटिटी के बारे में बताता है, जैसे how much, ठीक है, और जो कॉमन एडजेक्टिव्स ऑफ क्वांटिटी हैं some, much, no, any, little, ये सारे एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हैं। फिर एडजेक्टिव ऑफ नंबर आ जाता है। ये adjective of number tell us about how many things और पीपल are mean और the order of standing of people, मतलब जो हमें ऑर्डर बताए, ठीक है, या फिर ये बताए कि कितनी हैं चीज़ें, तो ये चीज़ एडजेक्टिव ऑफ नंबर कहलाते हैं। इन्हें न्यूमरल एडजेक्टिव्स भी कहते हैं, ठीक है। अब आ रही है, अब आ रही, ठीक है, इनको हम न्यूमरल एडजेक्टिव्स भी कहते हैं, जो हमें आ, मतलब आ, बताए कि कितनी चीज़ें हैं या उसका ऑर्डर बताए, तो ये एडजेक्टिव ऑफ नंबर कहलाता है। उसके बाद हमारे पास इसकी थ्री काइंड्स है, डेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव, इनडेफिनेट और डिस्ट्रीब्यूटिव। जो है ना डेफिनेट, वो रिप्रेजेंट करता है एक्यूरेट नंबर को, और फिर इसकी फर्दर आगे टू टाइप्स हैं, कार्डिनल्स और ऑर्डिनल्स। कार्डिनल्स जो है वो ये जाहिर करता है जैसे how many, such as one two three, ठीक है। और जो ऑर्डिनल्स हैं वो इंडिकेट करते हैं कि मतलब किस ऑर्डर में है, जैसे first, second, third, fourth, fifth, तो ये सारी चीज़ें ऑर्डिनल एडजेक्टिव के अंदर आ जाती हैं।
फिर इनडेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव्स हैं, ये जो कि एक्यूरेट नंबर को रिप्रेजेंट ना करें, जैसे नो, ऑल, फ्यू। अब हमें नहीं पता ऑल, तमाम कि कितने हैं, तो हमें एक्यूरेट नंबर का तो नहीं पता ना, तो इस तरह के एडजेक्टिव्स को इनडेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव्स कहेंगे। फिर डिस्ट्रीब्यूटिव ऑब्जेक्टिव है, ये जो है स्पेसिफिक या एक बंच में या एक ग्रुप में तमाम चीज़ों को रेफ़र करते हैं, जैसे एवरी, ईच, आइदर। तो एक ग्रुप में वो जो है वो स्पेसिफिक थिंग्स को जो है वो रेफ़र कर रहे हैं। इसके अलावा डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स हैं जो कि पॉइंट आउट करें किसी स्पेसिफिक पर्सन या थिंग को, मतलब कि अगर क्वेश्चन किया जाता है जैसे कि विच, विच से कोई क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है तो उसके लिए हम डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव यूज़ करते हैं, जैसे this, that, these, those, such. ये जो पांच हैं इन्हें हम कहते हैं demonstrative adjectives. Interrogative adjective, interrogative adjective use होते हैं क्वेश्चन पूछने के लिए, व्हेन, व्हाट, हुज, विच, ठीक है, ये नाउन के साथ यूज़ किए जाते हैं क्वेश्चन पूछने के लिए। जब नाउन के साथ अगर ये यूज़ किए जाएं क्वेश्चन पूछने के लिए तो ये इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव्स बन जाते हैं, ठीक है। और इंटेरोगेटिव जो एडजेक्टिव हैं वो सिर्फ थ्री हैं, when, what, whose and which. Possessive adjectives, ये पोसेसिव जहाँ भी वर्ड होगा मतलब ownership. Possessive adjective denote the ownership of something, जैसे my, your, our, its, his, her, their, ये सारे पोसेसिव एडजेक्टिव हैं। एम्फसाइजिंग एडजेक्टिव मतलब जो कि सेंटेंस के अंदर जोर देने के लिए यूज़ हो रहे हैं उन्हें एम्फसाइजिंग एडजेक्टिव कह रहे हैं। जैसे this is the very book I want, Sara saw the robbery with her own eyes, ठीक है। उसके बाद एक्सक्लेमेटरी ऑब्जेक्टिव आ जाते हैं। एक्सक्लेमेटरी ऑब्जेक्टिव एडजेक्टिव ऐसे एडजेक्टिव होते हैं जो कि एक्साइटमेंट, ठीक है, फियर या अदर फीलिंग्स को शो करने के लिए यूज़ होते हों, जैसे व्हाट, ये एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव में आ जाता है। फिर उसके बाद हम प्रपोजिशन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रपोजिशन में से पेपर में जो है वो एक दो क्वेश्चन लाजमी पूछे जाते हैं, ठीक है, दो तीन भी पूछे जा सकते हैं। प्रपोजिशन जो है ये पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। अच्छा, प्रपोजिशंस वो वर्ड है जो जिन्हें हम नाउन या प्रोनाउन से पहले पुट करते हैं। ये, ये शो करती हैं कि in what relation the person or thing indicated by it, कि एक पर्सन का थिंग के साथ क्या रिलेशन है। जैसे the child jumped off the bed, ठीक है, जो ऑफ है ना वो चाइल्ड का बेड के साथ आ, मतलब कनेक्ट रिलेशन शो कर रहा है, तो जो ऑफ है वो इसके अंदर of is showing the relationship between the action denoted by the verb jumped and the noun chair. ठीक है, ऑफ जो है वो रिलेशन शो कर रहा है कि जो एक्शन परफॉर्म किया है वर्ब ने जम्प्ड, ठीक है, और जो नाउन है चेयर, उनके दरमियान रिलेशन शो कर रहा है, तो ऑफ क्या है, ये प्रपोजिशन है। काइंड्स आ जाती हैं। सिंपल प्रपोजिशंस, सिंपल प्रपोजिशन वो यूज़ की जाती हैं डिनोट करने के लिए रिलेशनशिप बिटवीन नाउन और pronoun. In, out, on, up, at, for, from, by, off of, through, till etcetera, ये सारी जो हैं ये सिंपल प्रपोजिशंस हैं। उसके बाद डबल प्रपोजिशंस मतलब made by putting together two single prepositions को अगर इकट्ठा जोड़ दें तो वो डबल प्रपोजिशंस कहलाती हैं। सॉरी, ये कुछ नेट प्रॉब्लम की वजह से या ठीक है, जैसे ऑन टू, ऑन टू दो प्रपोजिशंस को इकट्ठा किया हुआ है तो ये double prepositions. Throughout, through और आउट, ठीक है, दो प्रपोजिशंस को इकट्ठा किया गया है तो थ्रू आउट ये डबल प्रपोजिशंस कहलाएंगी, तो ऐसी प्रपोजिशन को डबल प्रपोजिशन कहते हैं। फिर कंपाउंड प्रपोजिशंस हैं, तो ये अगर हम प्रपोजिशन से पहले कोई वर्ड लगा दें तो उसको कंपाउंड प्रपोजिशन बन जाती हैं। जैसे आ बव, ठीक है, तो बव से पहले आ लगा हुआ है ना, ये प्रीफिक्स यूज़ किया है तो ये एक प्रपोजिशन बन गई। इसी तरह अबाउट, बाउट से पहले ए लगा के अबाउट कंपाउंड प्रपोजिशन कहलाएगी। अक्रॉस, ठीक है, क्रॉस से पहले ए लगाया है, अक्रॉस, तो ऐसी जो प्रपोजिशंस हैं वो कंपाउंड प्रपोजिशंस कहलाती हैं। फ्रेजल, फ्रेजल प्रपोजिशंस ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स या फ्रेजेस को कहते हैं जो कि नाउन और प्रोनाउन को बाकी सेंटेंस के साथ जोड़ते हैं। ठीक है, in addition to, by means of, in spite of, according to, ऐसी जो प्रपोजिशंस होंगी उन्हें फ्रेजल प्रपोजिशंस कहते हैं। पार्टिसिपल प्रपोजिशन मतलब उनके नेम से ज़ाहिर हो रहा है कि ये वर्ब की प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म है। ठीक है, जैसे हम प्रेजेंट फॉर्म के साथ I N G का इजाफा कर देते हैं, जैसे कंसर्निंग, ठीक है, कंसर्न के साथ I N G का इजाफा कर दिया तो ये पार्टिसिपल प्रपोजिशंस बन गई। डिसगाइज प्रपोजिशन वो होती हैं जो कि सेंटेंस के अंदर डायरेक्टली यूज़ नहीं होती लेकिन डिसगाइज हुई होती हैं, मतलब उनकी शॉर्टर फॉर्म जो है ना वो यूज़ की जाती है। जैसे कि the ceremony will be held at five o'clock, तो यहाँ पे जो ओ है ना ये ऑफ की शॉर्ट फॉर्म यूज़ की गई है। ठीक है, तो ऐसी प्रपोजिशंस को डिसगाइज प्रपोजिशन कहते हैं। उसके बाद डिटैच प्रपोजिशन आ जाता है।
एक प्रपोजिशन को डिटैच प्रपोजिशन कहेंगे जब वो ऑब्जेक्ट से पहले ना आ रही हों, ठीक है, मतलब अपने ऑब्जेक्ट से डिटैच हुई हुई हों। जैसे she is the woman whom I was talking about, तो इसमें जो अबाउट प्रपोजिशन है वो होम की वजह से डिटैच हो गई है, ठीक है। तो ऐसे प्रपोजिशंस को फिर हम डिटैच प्रपोजिशन कहेंगे। नेक्स्ट, ये तो था प्रपोजिशन। अच्छा, अब डिफरेंट प्रपोजिशंस किन किन जगह यूज़ होती हैं वो सारे नोट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी, उनको आप अच्छे तरीके से देख लीजिएगा कि जो इन है अगर वो कहाँ किन किन चीज़ों के साथ लगेगा, ऑफ कहाँ कहाँ लगता है, किन किन चीज़ों के लिए लगता है, तो वो मैं सारा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी, वो इंशाल्लाह आप लोग उसको एक दफ़ा पढ़ लीजिएगा। फिर हम कंजक्शन को डिस्कस करते हैं। कंजक्शन, कंजक्शन ऐसे वर्ड्स होते हैं जो कि सेंटेंसेस को ज्वाइन करने के लिए यूज़ हो रहे हों, ठीक है, या समटाइम वर्ड्स को ज्वाइन करने के लिए यूज़ हो रहे हों। जैसे दस एग्जांपल है, ये मेरा हैंड टच हो जाता है तो वो थोड़ा सा पीछे चला जाते हैं। जैसे does bark and cats mew, इसमें जो एंड है अब ये कंजक्शन यूज़ हुई हुई है। I went to work but my sister stayed at home, इसमें जो बट है वो कंजक्शन टू सेंटेंसेस को मिला रहा है, तो बट जो है ये कंजक्शन होगा। इसके काइंड्स को आप देख लीजिएगा। उसके बाद इंटरजेक्शन पढ़ते हैं। इंटरजेक्शन क्या होते हैं? वो वर्ड्स या ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं जो कि इमोशंस को एक्सप्रेस करने के लिए यूज़ होते हों और इसके एंड में एक्सक्लेमेशन मार्क लगाते हैं, ठीक है। जैसे hurrah, alas, oh no, oh my god, what, ये सारे क्या हैं, ये इंटरजेक्शन है। और इसके बाद जो मार्क यूज़ हुआ हुआ है, जैसे हुर्रा के बाद जो मार्क यूज़ हुआ हुआ है इसे एक्सक्लेमेटरी मार्क कहते हैं। डिफरेंट टाइप्स हैं इंटरजेक्शंस की, जिसमें इंटरजेक्शन फॉर ग्रीटिंग है। इंटरजेक्शन जो सम इंटरजेक्शन जो है वो मतलब इमोशंस और वार्मनेस, मतलब uh, किसी को welcome करने के इमोशंस को शो कर रहे हो तो वो इंटरजेक्शन फॉर ग्रीटिंग, जैसे गुड मॉर्निंग, हे, हेलो, ये सारे जो हैं वो इंटरजेक्शन फॉर ग्रीटिंग है। इंटरजेक्शंस फॉर हैप्पीनेस, मतलब जो हैप्पीनेस या खुशी को जाहिर करने के लिए यूज़ हो वो इंटरजेक्शन फॉर हैप्पीनेस है। उसके बाद इंटरजेक्शन फॉर अटेंशन, मतलब किसी की तवज्जो हासिल करने के लिए जो हम इंटरजेक्शन यूज़ करेंगे वो इंटरजेक्शंस फॉर अटेंशन, जैसे हे, यो, लुक, लिसन, ये सारे इंटरजेक्शन फॉर अटेंशन है। Interjections for approval, such interjection जो कि अप्रूवल, किसी समथिंग के अप्रूवल को जाहिर करने के लिए यूज़ हो रहे हो तो वो इंटरजेक्शन फॉर अप्रूवल, जैसे वेल डन, ब्रिलियंट।
इंटरजेक्शन फॉर सरप्राइज, सेंटेंस के अंदर ऐसे इंटरजेक्शन जो कि सरप्राइज़ को, हैरत को शो कर रहे हैं, ठीक है, तो वो इंटरजेक्शन फॉर सरप्राइज, जैसे ओ, आ, what. Interjection for shock, ठीक है, सदमे के फीलिंग्स को जाहिर करने के लिए जो इंटरजेक्शन यूज़ हो रहे हैं वो इंटरजेक्शन फॉर शॉक, जैसे what, what have you done. फिर इंटरजेक्शन फॉर एंगर, नाराज़गी का इजहार जाहिर करने के लिए जो इंटरजेक्शन यूज़ हो रहे हैं वो इंटरजेक्शन फॉर यंगर, जैसे एक्सक्यूज़ मी, ठीक है, इसमें इंटरजेक्शन जो है वो in the form of phrases होते हैं, what hell, goodness gracious, good, oh my god, oh no, ऐसे वर्ड्स जो हैं वो इंटरजेक्शन फॉर एंगर है। तो यहाँ तक हमारा जो है वो parts of speech आज कंप्लीट हो गया है। अच्छा, ये जो मैं आपको कह रही थी कि प्रेपोजिशंस जो हैं वो कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं। अब एट, इन, ये चीज़ें आप लोगों ने पढ़ लेनी है कि एट जो है वो किसी भी डेफिनेट पॉइंट ऑफ टाइम के लिए यूज़ होता है, ठीक है, जिसका टाइम का हमें पता, एग्जैक्ट पता हो, जैसे सेवन थर्टी ए एम हमें इस पॉइंट ऑफ टाइम, ठीक है, टाइम का एग्जैक्ट पता है तो एट यूज़ होगा। और इन जो है वो, अ, डिनोट करने के लिए यूज़ होता है due to, uh, specific time period month, जैसे इन द इवनिंग, ठीक है, तो अब ये माइंड में स्पेसिफिक टाइम नहीं है ना, definite, uh, sorry, definite point of time नहीं है, तो ये इवनिंग में तो इसके लिए इन यूज़ होगा, और जो नून है ना उसके लिए यू ए एट ही यूज़ होता है, ठीक है, ये एक्सेप्शन है कि नून वर्ड के साथ एट यूज़ होगा। उसके बाद ऑन और बाय है, ऑन जो है वो डेज़ और डेट्स के साथ, के दिन के नाम के साथ भी ऑन यूज़ होगा और डेट्स जितनी हैं उनके साथ भी ऑन यूज़ होगा। और जो बाय है ना वो latest time which, uh, by which an action will be over, the meeting will break by four P M. अब हमें इसमें, अ, टाइम का पता है कि फोर पी एम मीटिंग जो है वो ब्रेक होगी, तो बाय इसके लिए यूज़ होगा। अब फोर और सिंस किसके लिए यूज़ होता है? अ, पीरियड ऑफ टाइम के लिए, ठीक है, जो कि जारी है उसके लिए फोर यूज़ होगा। और जो, अ, point of time, exact point of time show कर रहे होंगे, ठीक है, इट आल्सो इंडिकेट कंटिन्यूटी, तो वो सिंस यूज़ होगा उसके लिए। अब फ्रॉम प्रेपोजिशन कहाँ पे यूज़ होता है? स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट, किसी भी चीज़ के स्टार्टिंग पॉइंट में फ्रॉम यूज़ होगा, जैसे he is joining the new film from the first of May. अब पता है कि उसने फर्स्ट ऑफ मई से ज्वाइन करना है, उसका स्टार्टिंग पॉइंट पता है, तो इसलिए इसमें जो है वो फ्रॉम यूज़ हो रहा है। अब ऐसी प्रेपोजिशन जो कि पोजीशन को शो करती हैं, एट, एट लगेगा एग्जैक्ट पॉइंट के लिए, ठीक है, और इन लगेगा बिग एरिया, बिग एरिया की बात होगी तो उसमें इन यूज़ होगा। बिटवीन, अमंग, बिटवीन यूज़ होगा टू पर्सन या थिंग के दरमियान फ़र्क बने बयान करने के लिए, और अमंग यूज़ होगा जब हम दो से ज़्यादा चीज़ों के दरमियान फ़र्क बयान कर रहे हैं। अमंगस्ट ये भी मोर देन टू पर्सनस के लिए यूज़ होता है, लेकिन ये जो है हमेशा वॉवल से पहले यूज़ होगा, ठीक है।
अबव और अंडर, अबव जो है वो हायर देन, ठीक है, जो उससे चीज़ बड़ी है उसके लिए यूज़ होता है, और बिलो जो है वो लोअर देन के लिए यूज़ होता है। अंडर ओवर, अंडर जो है वो जो चीज़ वर्टिकली बिलो है, बिल्कुल नीचे है, जैसे we sit under the tree, trees के बिल्कुल नीचे बैठे हैं ना, तो वर्टिकली जो चीज़ नीचे उसके लिए अंडर यूज़ होगा, और ओवर होगा जो वर्टिकली बिल्कुल ऊपर, आपके कोई चीज़ बिल्कुल ऊपर है तो वो उसके लिए ओवर यूज़ करेंगे। बीनीथ जो है ये लोअर पोजीशन को शो करता है। फिर डायरेक्शन के लिए जो प्रेपोजिशन यूज़ होते हैं टू, ये टू जो है वो इंडिकेट करता है मूवमेंट एक प्लेस से दूसरी प्लेस की तरफ। टुवर्ड्स जो है वो किसी भी ख़ास पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ जब आप जा रहे हैं तो वो टुवर्ड्स उसके लिए यूज़ करेंगे। इनटू यूज़ होगा मतलब किसी चीज़ के अंदर जा रहे हैं, जैसे the thief enter into the room, room में दाखिल हो रहा है तो उसके लिए इन नहीं यूज़ करेंगे बल्कि इनटू यूज़ होगा। इसी तरह एट, एट एम के लिए यूज़ होगा, ठीक है। फोर किसी भी चीज़ की डायरेक्शन जब आप डिनोट कर रहे होंगे तो उसके लिए फोर यूज़ होगा, ठीक है। और जो ओ डबल एफ प्रेपोजिशन है वो किसी भी चीज़ की सपरेशन के लिए यूज़ होता है। और फ्रॉम पॉइंट ऑफ डिपार्चर, जैसे we feel unhappy when we depart from our parents, point of departure आप अपने पेरेंट्स से डिपार्ट हो रहे हैं, ठीक है, रुखसत हो रहे हैं तो फ्रॉम यूज़ होगा। अगेंस्ट शो होता है प्रेशर में, ठीक है, जैसे I rested my arms against the wall. Along जो है वो सेम लाइन में अगर कोई चीज़ हो तो उसके लिए अलोंग यूज़ होता है, जैसे I walked along the road, मतलब मैं रोड के साथ साथ, तो सेम लाइन में था तो अलोंग यूज़ होगा। अक्रॉस यूज़ होता है means from one side. Before denote करता है फेस टू फेस, जैसे अगर मैं बिल्कुल आप किसी के सामने खड़े हो तो उसके लिए बिफोर यूज़ होगा। बिहाइंड जो है अगर आ, किसी के पीछे, ठीक है, तो उसके लिए बिहाइंड। बिसाइड अगर साइड पे है तो बिसाइड यूज़ होगा। और आफ्टर जो है वो रेफ़र करता है सीक्वेंस को, ठीक है। अब वर्ड्स टेकिंग ये इम्पॉर्टेंट है, यहाँ तक जो आफ्टर तक पढ़ाए हैं ना ये इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे तरीके से रट्टा लगा लें कि कहाँ से कहाँ तक, बाकी ये आप पढ़ लीजिएगा मोर देन वन प्रपोजिशन के ये कहाँ कहाँ, ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने आपको बता दी है, ठीक है। इसके बाद इन टेबल्स को अच्छे तरीके से देख लीजिएगा, ये एडजेक्टिव की टाइप्स ये सारी मैंने पीछे पढ़ा दी हैं, और टाइप्स ऑफ जो कंजक्शंस हैं इंग्लिश के अंदर इन्हें भी आप एक दफ़ा देख लीजिएगा। यहाँ तक जो है हमारा लेक्चर एंड होता है, ठीक है। बाकी पाक स्टडीज़ के एक्सप्लेनेटरी नोट्स भी मैं सेंड कर दूँगी, लेकिन अगर आप इन स्लाइड्स को ही कर लें तो ये भी आप लोगों के लिए इनफ है, ठीक है। इंग्लिश का ये लास्ट में जो मैंने प्रपोजिशंस का चौदह प्रपोजिशंस पढ़ाई हैं, ठीक है, showing position, showing place, showing direction, तो ये सारी जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। इन्हीं पे ही आपको प्रपोजिशन में से मस्ट जो है वो दो तीन एम सी क्यूज़ आते हैं, तो ये आप लोगों ने इसको अच्छे तरीके से कर लेना है।